सब्सक्राइब करें knowledge of medicine चैनल को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें दवाओं के बारे में लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome back friends, नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel knowledge of medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं मिथाइल कोबालामिन के बारे में, जिसे हम सभी विटामिन B12 के नाम से जानते हैं एवं कई सारे फ्रेंड्स इसके ब्रांड नेम से आप इसे जानते होंगे विटामिन B12 को, जिसमें अगर हम कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम्स की बात करते हैं तो उसमें आपको न्यूरोकाइंड, एलविट फोर्ट एवं nurokind forte tablet है। तो ये इनके कुछ ब्रांड्स है जिससे आप जानते होंगे। जी हाँ फ्रेंड, जो न्यूरोकाइंड आपका टेबलेट आता है उसके अंदर विटामिन B12 होता है। हम इस वीडियो में जानेंगे कि जो विटामिन B12 है, यदि किसी व्यक्ति के शरीर में कमी हो जाती है विटामिन B12 के, तो उसके अंदर क्या कुछ लक्षण देखे जाते हैं एवं किस प्रकार के समस्या को ठीक करने के लिए आपको न्यूरोकाइंड का प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ इसके क्या डोज होनी चाहिए, क्या आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलता है एवं वीडियो के लास्ट में हम यह भी सीखेंगे कि वह कौन से व्यक्ति है जिससे हम यह विटामिन B12 नहीं दे सकते या फिर हमें क्या कुछ सावधानियां रखनी चाहिए। तो इन सारे महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में हम सीखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें क्योंकि जो दवाओं की अधूरी जानकारी होती है वह काफ़ी घातक होती है। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें एवं चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ पास में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मैं हूं आपका दोस्त किशन, तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मिथाइल कोबालामिन आपका विटामिन B12 का ही एक रूप है। जब किसी व्यक्ति के शरीर में विटामिन B12 की कमी हो जाती है तब हम उसे बाहरी से सप्लीमेंट के तौर पे विटामिन B12 देते हैं, चाहे वह टेबलेट फॉर्म में हो, सिरप फॉर्म में हो या फिर इंजेक्शन फॉर्म में दिया जाता है। बट इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ विटामिन B12 के टेबलेट फॉर्म के बारे में सीख रहे हैं। यदि हम विटामिन B12 के लक्षण की बात करते हैं तो यदि कोई व्यक्ति जिनके शरीर में विटामिन B12 की कमी हो जाती है तो उसके अंदर जो लक्षण देखे जाते हैं, जैसे व्यक्ति के स्किन का रंग पीला पड़ने लगता है, व्यक्ति को बहुत कमजोरी फील होगा, सर में दर्द हो सकता है, व्यक्ति के पूरे बॉडी में दर्द हो सकता है या फिर डिजीनेस का प्रॉब्लम हो सकता है, ड्राउजीनेस हो सकता है, इवन कई बार व्यक्ति को बार बार मुंह के अंदर छाले पड़ सकते हैं। तो ऐसे कुछ लक्षण देखे जाते हैं, तो वहाँ पे आपको विटामिन B12 tablet, syrup या इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है।
अब हम वीडियो में जान लेते हैं इसके यूजेज के बारे में दोस्तों विस्तार से। तो यदि हम nurokind के यूजेज की बात करते हैं तो यदि कोई व्यक्ति जिनके बॉडी में विटामिन B12 की कमी हो गई हो, मतलब मिथाइल कोबालामाइन की कमी हो गई हो, क्योंकि जो nurokind है वह एक ब्रांड है आपका और उसके अंदर जो मुख्य इंग्रेडिएंट होता है वह आपको विटामिन B12 है। तो यदि कोई व्यक्ति जिनके बॉडी में विटामिन B12 की कमी हो गई हो तो उसे पूर्ति करने के लिए आपको nurokind tablet दिया जाता है। साथ ही साथ इसका प्रयोग आपको यदि कोई व्यक्ति जिनको नसों में दर्द हो रहा हो, नसों में स्वेलिंग सी हो गई हो, तो इन सारे कंडीशंस में आपको विटामिन B12 दिया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग आपको एनीमिया के अंदर किया जाता है। एनीमिया जिसे हम सभी खून की कमी कहते हैं। तो यदि कोई व्यक्ति जिनके बॉडी में खून की कमी हो गई हो तो जिस वजह से व्यक्ति के अंदर जो लक्षण देखे जाते हैं, व्यक्ति के आंखों का रंग पीला पड़ सकता है, व्यक्ति का मुंह हमेशा सूख सकता है, या फिर व्यक्ति के सर में दर्द रहेगा, आंखों में दर्द हो सकता है, बॉडी में वीकनेस सा लगता है, तो ये सारे एनीमिया के लक्षण हैं। तो वहाँ पे भी आपको कंडीशन को ठीक करने के लिए, एनीमिया को ठीक करने के लिए आपको विटामिन B12 tablet मतलब nurokind का या फिर किसी और ब्रांच के टेबलेट का प्रयोग किया जाता है जिसके अंदर विटामिन B12 है। अब हम वीडियो में आगे जान लेते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में। अगर हम विटामिन B12 के डोज की बात करते हैं तो आप इसे नॉर्मल एडल्ट्स के लिए एक टेबलेट सुबह एवं एक टेबलेट शाम भी ले सकते हैं। बट अगर आप दिन में एक बार इसका अगर प्रयोग लेते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इवन आप इसे खाना खाने के बाद सिंगल डोज मतलब नाइट में आप इसे प्रयोग में ले सकते हैं। अगर हम विटामिन B12 के कुछ साइड इफेक्ट्स की तरफ चलते हैं तो वैसे तो इसका कोई कॉमन साइड इफेक्ट नहीं देखा जाता है, बट फिर भी किसी व्यक्ति को अगर साइड इफेक्ट होता है तो उसमें व्यक्ति को नोजिया हो सकती है, वोमिटिंग हो सकता है, डायरिया की समस्या हो सकती है, स्किन पे रैशेज हो सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है उसके बॉडी पे। तो ये ऐसे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। बट अगर इसके अलावा भी कोई अनवांटेड साइड इफेक्ट्स आपको देखने को मिले तो आप फर्दर इस दवा का प्रयोग बंद करें एवं अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें ताकि वह दूसरी ट्रीटमेंट आपको दे सके। अब वीडियो के लास्ट में हम यह जान लेते हैं दोस्तों कि हमें क्या कुछ सावधानियां रखनी पड़ती है, मतलब इसके कुछ प्रिकॉशंस और वार्निंग्स के बारे में। सबसे पहले अगर हम सावधानी की बात करते हैं दोस्तों तो आप इसका प्रयोग ओवरडोज ना करें, मतलब जितना आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है या फिर अगर आप OTC के रूप में इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आप मिनिमम डोज ही प्रयोग में ले डेली वाइज, तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ इसका प्रयोग आप प्रेग्नेंट वुमेन के लिए या फिर ब्रेस्टिंग वुमेन के लिए बेहिचक कर सकते हैं, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ आप अल्कोहल के साथ भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। बट वीडियो के लास्ट में मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, यदि आपके बॉडी में खून की कमी लग रही हो, एनीमिया का प्रॉब्लम हो या फिर विटामिन B12 की डिफिशियंसी लग रही हो तो एक बार आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, तो आपके डॉक्टर भी आपको विटामिन B12 prescribe करेंगे। वैसे अगर आप थोड़ी मोड़ी प्रॉब्लम है तो आप OTC के रूप में इसका प्रयोग कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, यह था संपूर्ण डिटेल्स आपका विटामिन B12 के बारे में। हमने पूरी कोशिश की है कि एक शॉर्ट वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी दे दी जाए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई हो एवं वीडियो समझ में आया हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एवं चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ पास में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मैं हूं आपका दोस्त किशन। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।